क्या दिक्कत है, संगठन मजबूत कैसे होगी, उनसे सुझाव भी लेना है। नहीं, एक नॉर्म्स बना हुआ है कि जाना है तो हम लोगों को कार्यकर्ता से मिलना है, उनसे संवाद करना है। दिल्ली का है, हर तरह का कार्यक्रम होता है, उसमें जाना पड़ता है और नेता की जिम्मेवारी होनी चाहिए कि कार्यकर्ताओं से लगातार संवाद जो है करता रहे।
तो चलिए, lalu prasad yadav के छोटे बेटे और नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने कल देर शाम बड़ी रणनीति साझा की है, जिसके बाद भारतीय जनता पार्टी के साथ साथ एनडीए गठबंधन के सहयोगी दलों की भी नींद उड़ सकती है, चाहे वो हम हो, चाहे आरएलएम, चाहे चिराग पासवान की पार्टी। चूंकि tejashwi yadav ने बीते दिनों ही ऐलान कर रखे हैं कि 10 सितंबर से वह बिहार यात्रा पर एक बार फिर से निकलने जा रहे हैं और इस बार की वह यात्रा बिल्कुल पहले की यात्रा से अलग होने वाली है। पहले यात्रा में जहां तामझाम, तोरण द्वार, तमाम चीजें जो है वह दिखती थी, हालांकि इस बार वह चीजें नहीं दिखने वाली है। पहले की यात्रा से यह यात्रा बिल्कुल अलग होने वाली है। इस बार वह अपने कार्यकर्ताओं के साथ वन टू वन लगातार मुलाकात करेंगे। मुलाकात करके यह जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से कहां पर किसे उम्मीदवार बनाना है। और सीधे सीधे tejashwi yadav ने दूसरे नेताओं को भी नसीहत दे दिए हैं कि अपने कार्यकर्ताओं से लगातार मुलाकात करते रहना चाहिए। क्या कुछ कह रहे हैं तेजस्वी, पहले उनके पूरे बयानों को सुनिए।
है, दिल्ली का है, हर तरह का कार्यक्रम होता है, उसमें जाना पड़ता है। क्या नहीं, एक नॉर्म्स बना हुआ है कि जाना है तो हम लोगों को कार्यकर्ता से मिलना है, उनसे संवाद करना है। क्या दिक्कत है, संगठन मजबूत कैसे होगी, उनसे सुझाव भी लेना है, हर तरह की बातें होंगी। तो कम से कम एक जो भी अपने दल के कार्यकर्ता हैं और नेता की जिम्मेवारी होनी चाहिए कि कार्यकर्ताओं से लगातार संवाद जो है करता रहे। तो हम लोग जब जाएंगे जिले तो सब लोगों से अच्छे।
तो आपने साफ तौर पर सुना, उन्होंने सीधे तौर पर एक तरीके से सलाह देते हुए कहा कि सभी नेताओं को अपने कार्यकर्ताओं से लगातार मुलाकात करते रहना चाहिए। देखिए, tejashwi yadav 10 सितंबर से यात्रा पर निकल रहे हैं। समस्तीपुर से यात्रा की शुरुआत होगी। पहले की जो यात्रा थी लगातार लोगों से कार्यकर्ता उन्हें देखने के लिए उमड़ रहे थे। हालांकि एक बार फिर से तेजस्वी जाएंगे और एक बार फिर से वह सर्किट हाउस में रुकेंगे और इस बार वह अपने कार्यकर्ताओं से मुलाकात करेंगे, वन टू वन बातचीत करेंगे कि आखिर कौन से युवा, कौन से व्यक्ति इस क्षेत्र के लिए काम करने लायक है, किसे टिकट दिया जाना चाहिए। क्योंकि tejashwi yadav पर लगातार कई बार दूसरी पार्टियां हों चाहे कई लोग हों, वह लगातार आरोप लगाते रहे हैं कि कुछ चीजें लेकर tejashwi yadav टिकट दे देते हैं। ये बातें लगातार चर्चे में आरोप जो है वह लगते रहते हैं। हालांकि इस बार tejashwi yadav चुनाव से पहले निकल जाने वाले हैं और 10 सितंबर से यात्रा पर जाएंगे, उसके बाद फिर लौटेंगे और एक बार फिर से जब दुर्गा पूजा होगी, दुर्गा पूजा संपन्न होने के बाद वह एक बार फिर से यात्रा पर निकलेंगे। और यात्रा निकलेंगे इसलिए क्योंकि वह जानेंगे कि इस क्षेत्र में कौन से युवा को, कौन से व्यक्ति को टिकट मिलना चाहिए। और इस बार tejashwi yadav बहुत सोच विचार करके टिकट देने वाले हैं, क्योंकि इस बार tejashwi yadav की पूरी रणनीति है कि किस तरीके से बिहार की गद्दी पर बैठ जाना है। tejashwi yadav जाएंगे और यह बताएंगे लोगों के बीच में जब होगी कि हमारे जो काम है वह जनता के बीच रखिए, अपने कार्यकर्ताओं को रणनीति बताएंगे, साझा करेंगे, तमाम चीजें जो हैं वह करने वाले हैं। वैसे में आगे आगे देखना होगा कि आगे क्या कुछ होता है, क्योंकि जिस तरीके से tejashwi yadav बिहार की यात्रा पर निकलेंगे और अपने कार्यकर्ताओं से मुलाकात करेंगे, उसके बाद से फिर से tejashwi yadav का जो नया रूप जो है वह देखने को मिलने वाला है। और जिसके बाद भारतीय जनता पार्टी एनडीए गठबंधन के सहयोगी दलों का नींद उड़ना अब तय माना जा रहा है। अब आगे आगे देखते जाइए क्या कुछ होता है। तब तक के तमाम हर अपडेट को देखते रहने के लिए The India Top देखते रहें। धन्यवाद।